What's up guys, this is Guru Mann. आज लेट्स टॉक के ऊपर आपका जो क्वेश्चन है वो है बेसिक थंब रूल्स कटिंग के क्या है वो बताएँ। मैंने आपको बल्किंग के बताए थे, अब कटिंग के बताते हैं। फर्क नहीं है, प्रोसेस वही रहेगा, लेकिन मैं थोड़े नंबर्स को स्विच करता हूं। सबसे पहले हम बेसिक की बात कर रहे हैं तो मैं बेसिक पर स्टिक करूंगा, बहुत एडवांस नहीं जाऊंगा। एडवांस के अंदर बहुत कुछ आ जाएगा जो एक बिगिनर और इंटरमीडिएट बंदे के लेवल से बहुत ऊपर चला जाएगा, तो वो गलती ना आप करें। आप बहुत लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि जो बिगिनर हैं, अभी बहुत शुरू किया हुआ है जिम या कर रहे हैं, वो एक एडवांस लेवल की इंफॉर्मेशन पकड़ लेते हैं जिससे उनको कोई रिजल्ट ही नहीं मिलता। तो डोंट डू दैट मिस्टेक. वो इंफॉर्मेशन जो आपको एडवांस की है वो लेटर ऑन चाहिए जब आप नेक्स्ट लेवल पर जाएंगे। So let's go semester by semester. Master degree के बारे में अभी ना सोचें, मास्टर की सेकंड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर के, जबकि आप बैचलर्स के फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन ली है। You understand that? Go semester by semester. सबसे पहले पहला काम हमारा है वो है आपकी जो न्यूट्रिशन है वो कैलोरिक डेफिसिट में होनी चाहिए, मतलब आपने कम कैलोरी कंज्यूम करनी है। अब ये कैसे पता चले आपको? सबसे पहले बीएमआर कैलकुलेट करें, और बीएमआर कैलकुलेट करने के लिए आपको मालूम है आपकी एज, हाइट और वेट जब आप डालेंगे, गूगल में जाएं, बीएमआर कैलकुलेटर सर्च करें, वहां पर आपकी एज, हाइट और वेट डालेंगे, जो नंबर आएगा आपकी एक्टिविटी के अकॉर्डिंग कि आप पांच दिन जम जाते हैं या छह जाते हैं, जो नंबर आपकी कैलोरीज आई उससे आपने 500 कैलोरी माइनस कर दो। लेट्स सपोज कि आपका नंबर आया है 2500, आपकी 2500 is your BMR based on your activity. Now minus 500 रह गया 2000 कैलोरीज। ये आपका पहला कैलोरिक डेफिसिट का नंबर निकला। इसके बाद इसको करना है आपने ब्रेक डाउन। ब्रेक डाउन करना है आपने प्रोटीन, कार्ब एंड फैट का ब्रेक डाउन, इसको बोलते हैं macro nutrient nutrient break down. So आपका मैक्रो ब्रेकडाउन क्या बनेगा? 50 ग्राम आप लेंगे, पचास, पचास परसेंट आप लेंगे protein, 30% carb and 20% fat. जब बल्किंग में आपने क्या किया था, 50% carb and 30% protein and 20% fat. हम इसको स्विच कर रहे हैं, कार्ब ड्रॉप कर रहे हैं। हम हमें कार्ब ड्रॉप करनी पड़ेगी क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो फैट स्टोर है हम उसका इस्तेमाल करेंगे। अगर थोड़ा बाहर से आप कार्ब धीरे धीरे कम करेंगे तभी बॉडी स्टोर्ड फैट को इस्तेमाल करेगी एनर्जी में। अगर बाहर से आपने कार्ब की सप्लाई कम ही नहीं की एंड ये बॉडी इज एक्चुअली वही जो आप कंज्यूम कर रहे हैं बॉडी उसी को बर्न करती जा रही है, तो स्टोर्ड फैट को बर्न तभी कर पाएंगे हम कटिंग के दौरान जब हम बाहर से कार्बोहाइड्रेट जो कि प्राइमरी सोर्स फ्यूल है हमारा उसको कम कर दें। इसीलिए हमने वहां पर 30% कार्बोहाइड्रेट की इंटेक कर दी, प्रोटीन को हमने बढ़ा दिया क्योंकि हमें रिप्लेस करने हैं वो कैलोरीज, नहीं तो हम बहुत नीचे आ जाएंगे, हम कैलोरिक डेफिसिट में एक्सट्रीम लेवल पर नीचे आ जाएंगे, जिससे वेट लॉस के साथ मसल लॉस होने का चांस बहुत ही ज्यादा है। तो हमने क्या किया, हमने प्रोटीन को अप कर दिया, क्योंकि वो हम नॉर्मल लाइफस्टाइल में नहीं कर रहे हैं। अब कटिंग में हम क्या कर रहे हैं, we have to give more protein, drop carbohydrates and fat can remain the same. अब उसको आप जो आपका मैक्रो बना उस कैलोरी को आप पाँच और छह मील में डिवाइड कर दो, क्योंकि आपको एक बेसिक रूल के अंदर बहुत जरूरी है कि you can have five meal at least a day, at least, और if you can have six, क्योंकि आप सोलह घंटे दिन में जागते हैं, आठ घंटे सोते हैं तो सोलह घंटे जागते हैं। सोलह घंटे को अगर हर तीन घंटे के बाद एक मील कंज्यूम करते हो तो पंद्रह घंटे हो गए आपके पास। So you can have five easy meal in every three hours time के अंदर। अगर आपका मेटाबॉलिज्म तेज है, you can have in two and half hour, दो से दो ढाई घंटे के अंदर तो आप छह मील्स कंज्यूम कर सकते हैं। तो पहला हो गया आपका कैलोरिक डेफिसिट। अब जो आपने कैलोरी कंज्यूम करनी है वो बहुत साफ होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कैलोरी होगी और खा आप क्या है, एक पिज्जे के अंदर भी कैलोरीज है, बर्गर के अंदर भी कैलोरीज है, और पैक्ड जो मिलते हैं मार्केट के अंदर कचरा, उसके अंदर भी कैलोरीज ही है, लेकिन all calories are not same. जब कटिंग की बात कर रहे हैं, you going with good good quality calories to get good quality physique. तो क्वालिटी मैटर करती है, कीप इन माइंड। तो इसलिए आप प्रोटीन, कार्बन, फैट जो है वो आपकी अच्छे सोर्स से आना चाहिए। दूसरा आपका आ गया वर्कआउट। वर्कआउट तो करना ही है। अब वर्कआउट में आप पाँच बार जिम जाएँ जरूरी, हो सके तो छह बार जा सकते हैं, और वन डे संडे ऑफ। अब जब जो मसल्स है आपके, आप हर मसल को दो बार ट्रेन कर सकते हैं हफ्ते में। इसका मतलब है कि आपने chest and triceps, back and biceps, shoulder and legs, उसके बाद इसको रिपीट कर लिया तो हफ्ते में आप डबल कर सकते हैं। वो जो स्प्लिट है वो अपने तरीके से जब मर्जी कहीं से भी ढूंढ लो, दैट डजंट मेक सेंस कि आपने यही स्प्लिट करनी है, ऐसा कुछ रूल नहीं है। But you can hit one muscle twice a week अगर आप चाहते हैं। अगर one muscle once a week करते हैं तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वर्कआउट आपका वही रहेगा, आपके सेट्स वही रहेंगे, आप लगभग तीन से चार सेट लगाएँगे, आपके रेप रेंजेस आठ से आप सोलह कर दो। अब अब ज्यादा नीचे आने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन हाइपरट्रॉफी में रखें जरूर जो कि आठ से बारह के अंदर है, और एंड्योरेंस में चले जाएँ जो कि बारह प्लस, तो उसमें आप super set, giant set, drop set जैसी चीजों को ऐड कर सकते हैं। रेगुलर सेट की जगह make sure you have a drop set, giant set, multi exercise का कॉम्बो लगाएँ। एंड जो रेस्ट पीरियड है वो आप दो मिनट ले रहे थे, आप रेस्ट पीरियड कम कर कर एक मिनट कर लो, डेढ़ मिनट कर लो, तो उसमें क्या होगा, आपकी इंटेंसिटी बढ़ जाएगी। तो फैट बर्निंग आप जोन में रहेंगे, आपकी हार्ट जो रेट है वो भी फैट बर्निंग जोन में रहेगी। So and do workout at least one hour a day. और इसके साथ इंपॉर्टेंट चीज है जो, वो है कार्डियो। जब हम कटिंग की बात करते हैं तो हमें वहाँ पर कार्डियो ऐड करना पड़ेगा, ऐड के साथ उसको इंक्रीज करना पड़ेगा। तीन दिन मिनिमम आपने कार्डियो करना है, हर एक दिन छोड़कर आप कार्डियो जरूर करें। और कार्डियो आप तीस मिनट कर सकते हैं। कार्डियो के अंदर आप ट्रेडमिल पर भाग लो या इंक्लाइन वॉक कर लो, स्टेशनरी बाइक का इस्तेमाल कर लो, साइकिल का इस्तेमाल कर लो, एलिप्टिकल्स का कर लो इस्तेमाल, स्टेयर मास्टर का इस्तेमाल कर लो। तो कार्डियो इक्विपमेंट जिम के अंदर जो है इसीलिए बने हैं कि आप हफ्ते में तीन बार कर रहे हैं तो तीन डिफरेंट मशीनों का इस्तेमाल करते जाएं, और वहां पर तीस मिनट किया, फिर आपने पैंतीस किया, धीरे धीरे आप हर हफ्ते में आप दो से पांच मिनट इंक्रीज करते जाएं और दो से तीन महीने के अंदर आप ऑलमोस्ट पचास मिनट एक घंटे तक कार्डियो हो जाएगा। अगर आपको लगता है कार्डियो करने तीन दिन कार्डियो कर रहे हैं और आपका वजन तब भी बहुत थोड़ा कम हो रहा है तो चार दिन कार्डियो कर लो। Got it? उसके बाद एब्डोमिनल एब्स ट्रेन करने हैं जो कि आपने मिनिमम तीन दिन ट्रेन करने हैं। आप एब्स कार्डियो इकट्ठे कर लो, ठीक है, और मैक्सिमम आप छह दिन कर सकते हैं। मतलब है कि abs upper lower upper lower upper lower कर सकते हैं, या आप एब्स का अपर एंड लोअर का एक दिन और एक दिन रेस्ट, फिर अपर लोअर, फिर एक दिन रेस्ट, हफ्ते में तीन बार होगा। तो ये आपका वर्कआउट का पैटर्न रहेगा। और जो आपका जब एब्स की एक्सरसाइज करते हैं तो उसमें आपका रेस्ट पीरियड जो है वो आप कम रखें नॉर्मल वेट ट्रेनिंग से, क्योंकि एब बहुत स्मॉल मसल है और आप ज्यादा रेजिस्टेंस उसमें ऐड कर नहीं रहे होंगे। बॉडी वेट से ज्यादा mostly people perform abdominal training. So आप वहां पर अगर रेस्ट आपने ऐड करनी है तो you can go with thirty second, max forty five second rest. तो ये तो आपका हो गया कैलोरिक डेफिसिट, उसके बाद वर्कआउट, साथ में कार्डियो एंड एब्स, और जो ऑप्शनल है वो सप्लीमेंट। सप्लीमेंट की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि I am talking about basic, basic, इस वर्ड को सब समझें, बेसिक जो रूल है कटिंग का वो ये रिक्वायर है और ये 99% है। और जो सप्लीमेंट है वो बेसिक के अंदर नहीं आएंगे, लेकिन जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो कुछ ऐड कर सकते हैं। जैसे वे प्रोटीन आपने ऐड कर लिया, ओमेगा थ्री आपको चाहिए, आप डाइट से मिस कर रहे हैं, आप ऐड कर, कर लिया आपने, ओमेगा थ्री फिश ऑयल हो गया, फ्लैक्स सीड हो गया, इट्स ऑल अप टू कहाँ से किस सोर्स से आ रहा है, वेज और नॉन वेज आप कहाँ से हो। फैट बर्नर वगैरह करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आपने डाइट में चेंज किया, एक्सरसाइज में चेंज किया, आपने अपने लाइफस्टाइल में चेंज किया, तो सप्लीमेंट को ऐड करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये body is gonna produce result. लेकिन जैसे आप इंटरमीडिएट एडवांस जाते हैं तो आप ऑलरेडी कई सालों से वर्कआउट कर रहे हैं और आपकी बॉडी को उस समय बहुत सारे सप्लीमेंट की जरूरत पड़ेगी रिकवरी के लिए, because you are an advance level. आपकी बॉडी को ऑलरेडी आपकी गेम प्लान पता है, क्योंकि आप बेसिक से बाहर आ चुके हो, ठीक है, आप, आप एक्सपर्ट लेवल में हो, एडवांस लेवल में हो। Then your body needs lot of other things, तो आपको बॉडी से एक स्टेप आगे चलना पड़ेगा। That's where you add some those supplement. So beginner के लिए सप्लीमेंट में पैसा बिल्कुल ना वेस्ट करें। अगर आपका जिम ट्रेनर आपको पहले दिन बोल रहा है भाई ये सप्लीमेंट ले लो आप, तो आपका जिम ट्रेनर सही नहीं है। सही बंदा आपको सप्लीमेंट पर नहीं लगाएगा, सही ट्रेनर आपको ट्रेनिंग और न्यूट्रिशन की बात बोलेगा और वो दे देखेगा कि क्या उसका क्लाइंट, मतलब आप अगले दो महीने तीन महीने में रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहे हो जो आपने उनको डाइट और ट्रेनिंग का फॉर्मूला दिया है, क्या रिजल्ट प्रोड्यूस हो रहा है? हो रहा है, उसी में आप चेंज करेंगे। Then you add supplement. You don't introduce day one, man. What are you talking about? So, so ये थोड़ी सी गलती अगर मार्केट में करते हैं तो you know that you are smart enough to figure out. तो गाइज ये मेरी एक बेसिक थंब रूल और एक इंपॉर्टेंट चीज़ के अंदर थी रेस्ट। वो तो आपको मालूम है, सोना तो है ही। ऐसा नहीं है कि आप कटिंग कर रहे हैं और आप ऑलरेडी कैलोरिक डेफिसिट में हैं एंड you know that आप सो नहीं सही तरीके से रहे, मतलब आप जाग रहे हो, रात पड़ी हुई है, चैट कर रहे हो, टीवी देख रहे हैं, एक दिन हो गया तो ऑफ दिन नेक्स्ट डे चलेगा, रेगुलर नहीं चलेगा। That's it guys, this is Guru Mann. ये थे मेरे basic, uh, rules, thumb rules for cutting out.